दोस्तों, अब मैं बात करूंगा लेवल फोर की, जिसे शैडो वेब, चार्टर वेब या साधारण भाषा में dark web कहा जाता है। ये डीप वेब का ही एक छोटा हिस्सा होता है और यहां से चीजें डार्क होना शुरू हो जाती हैं। यहां पर ऐसी चीजें मिलती हैं जिसे बता भी नहीं सकता मैं video में। और इसमें भी मैं कहूं तो दो हिस्से होते हैं। पहली जो श्रेणी आती है, जब आप dark web में घुसोगे तो आपको सबसे पहली जो चीज मिलेगी वो मिलेगी हिडन विकीज। ये एक सबसे पहला चरण होता है जब आप dark web पे घुसोगे या घुसने वाले हो तो आपको कैसे पता रहेगा कि आप dark web पे घुसने वाले हो। सबसे पहली चीज आपको हिडन विकीज मिलेगी। ये वो वेबसाइट होती हैं जहां पर बहुत सारे लिंक्स होते हैं dark web वेबसाइट्स के। तो अगर गूगल पर ये इंडेक्स नहीं है तो वहां पहुंचने के लिए कोई रास्ता तो चाहिए। गूगल क्या है? गूगल एक रास्ता बताने वाली वेबसाइट है, आप कह सकते हैं। ये इंटरनेट पर बताता है कि कौन सी चीज कहां मिलेगी। अब जैसे कि डीप वेब, dark web की वेबसाइट्स का नेचर है कि ये गूगल पर नहीं होती, तो वहां तक पहुंचने के लिए आपको रास्ता कौन बताएगा? वो बताएगी हिडन विकीज। हिडन विकीज पर अलग-अलग सर्विसेज, अलग-अलग चीजें dark web पर गलत, अच्छी, बुरी, भली सब मेंशन होती है। वहां पर क्लिक कीजिए और आप एंटर कर जाएंगे। अब आती है असली चीज। dark web पर घुसने के लिए एक ऐसे चार्टर वेब जिसे कहते हैं, इसलिए चार्टर वेब भी कहा जाता है, एक ऐसा पॉइंट आता है हिडन विकीज के बाद dark web का दूसरा चरण, जहां पर आप ऐसे ही नहीं घुस सकते। वहां पर घुसने के लिए या तो आपको पासवर्ड डालना पड़ता है, आईडी बनानी पड़ती है, या तो पेमेंट करनी पड़ती है, तभी आप वहां पर घुस सकते हैं। अब पेमेंट किसी वजह से भी मांग सकते हैं वो लोग, कोई प्रीमियम वेबसाइट है किसी चीज की, कोई अलग मेंबरशिप है तो अकाउंट वगैरह बनाना पड़ेगा, लॉगिन करना पड़ेगा, वो सारी चीजें करनी पड़ेगी। और मैं आपको बता दूं, dark web पर लॉगिन वगैरह करने के लिए accounts and email ID and everything deep और dark web पर ही बनाया जाता है। सरफेस वेब की कोई भी चीज डीप और dark web पर इस्तेमाल नहीं की जाती। हालांकि आप ऐसा कभी करेंगे नहीं, बट मैं आपको फिर भी बता रहा हूं, वो एक अलग दुनिया है। वहां का ईमेल आईडी अलग होता है, वहां पीजीपीज पे कम्युनिकेशन होता है। नॉर्मल अपने जीमेल से मेल नहीं कर सकते आप, और आपको करना भी नहीं चाहिए। मैं आपको बता रहा हूं, करना भी नहीं चाहिए। वहां की सारी अलग चीजें होती हैं। वो एक ऐसी दुनिया है इंटरनेट की जहां पर सब कुछ वहीं मिलता है और सब कुछ वहीं छोड़कर जाना पड़ता है। सब कुछ वहीं छोड़कर जाना पड़ता है, मेरा मतलब यह है कि जो इंफॉर्मेशन वहां देखी है वो भी, क्योंकि ऐसी डिस्टर्बिंग चीजें वहां पर भी हैं जो अगर आप असल जिंदगी में सोचते रहेंगे तो आप अपना काम ठीक से नहीं कर पाएंगे। बड़े वियर्ड जगह है, बहुत वियर्ड जगह है, हर सब कुछ चल रहा है वहां पर। ये सबसे गैरकानूनी जगह है, यहाँ पर सारे गलत चीजें बिक रही हैं, सारी गलत चीजें हो रही हैं, और यहाँ जाना हम किसी को भी रिकमेंड नहीं करते और नहीं जाना चाहिए, आपका कोई मतलब नहीं बनता। क्यों नहीं जाना चाहिए मैं एक video में ऑलरेडी मेंशन कर चुका हूं। और जो मैंने आपको बताया कि जो चीज पासवर्ड, पेमेंट या लॉगिन के पीछे छुपी होती है उसे क्लोज्ड शेल कहा जाता है या क्लोज्ड शेल मेथड। ये चीज आप याद रखना कि इसे क्या कहा जाता है। इसमें बहुत सारे राज भी छुपे हुए हैं। ऐसा कहा जाता है कि एटलांटिस का रियल एड्रेस। एटलांटिस दरअसल एक माइथोलॉजी में कह लो या पुराने चीज़ें सुनते आए हैं कि एक ऐसी जगह है जो समुद्र के नीचे डूब गई थी, जहाँ पर बहुत खजाना है, जहाँ पर जलपरियाँ रहा करती थी। एक ऐसी, एक ऐसा देश, पूरा का पूरा देश जो पानी के नीचे समा गया। बहुत साल पहले कोई एक देश होता था जिसका नाम अटलांटिस था, वो अब समुद्र के नीचे डूब चुका है। तो वहाँ की सारी चीज़ें, पूरी सिविलाइजेशन एंड एवरीथिंग समुद्र के नीचे कहीं पर छुपी हुई है। और माना यह जाता है कि चार्टर वेब पर, dark web पर, या इसके आगे भी एक वेब है मैरियानाज वेब पर, वहाँ पर इसकी जानकारी छुपी हुई है। Gadolinium, gallium, quantum electronic processing, आप कह सकते हैं इस तरह के सीक्रेट्स, छोटे से छोटे क्रिस्टल्स में पूरी दुनिया का डेटा स्टोर करना और इन्हें इस तरह की चीज़ें, माना जाता है कि वो कहीं ना कहीं इंटरनेट पर, dark web पर या मैरियानाज वेब पर छुपी हुई है। सरकार आजकल बहुत ज़्यादा इसमें इंटरफेयर कर रही है इस लेवल पे, क्योंकि यहाँ पर बहुत गैरकानूनी चीज़ें हैं और ये बहुत कॉमन हो गई है, क्योंकि टॉर ब्राउज़र कह लो या आप प्रॉक्सीज कह लो या स्पेशल सॉफ्टवेयर्स कह लो, ये बहुत कॉमन हो गया अमेरिका में, तो लोग इसको एक्सेस कर रहे हैं और इसका गलत तरीके से फ़ायदा उठा रहे हैं। मैं आपको बताऊं, जिस चीज़ को आप dark web समझते हो ना, वो भी गलत इंटरनेट का एक छोटा सा हिस्सा है। dark web को कैसे एक्सेस करते हैं आप? नॉर्मली जब समझते हैं कि dark web है तो अनियन वेबसाइट्स, अनियन वेबसाइट्स किस कॉन्सेप्ट पे बनी है? टॉर पर। तो क्या दुनिया में सिर्फ टॉर और अनियन वेबसाइट्स ही हो सकती है जो इंटरनेट पर चल सकती हैं? मैं आपको बताऊं, टॉर और अनियन एक तरह का प्रोग्राम है जो कि इंटरनेट पर चल रहा है। ये पूरा इंटरनेट नहीं है, इट्स जस्ट अ प्रोग्राम, ये एक छोटा सा हिस्सा है। टॉर और अनियन जैसी और बहुत सारी वेबसाइट्स और एन्क्रिप्शन और हाइडिंग टेक्निक्स हो सकती हैं जो कि शायद आम पब्लिक तक नहीं आई है। ये तो इसीलिए आ गई है क्योंकि इसे यूएस डिफेंस पर्सनल ने अपने लिए इस्तेमाल किया था और ये पब्लिक में बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई की गई। ऐसे बहुत सारे encryption system, browsing system, browsers, websites making technique हो सकती हैं जो कि कॉमन लोगों के लिए uh, हो ही ना, बट फिर भी वो वेब पर चल रही हो, dark web पर, डीप वेब पर, कहीं पर भी, तो उसके बारे में तो जानकारी नहीं है, उसके बारे में तो हमें नाम भी नहीं पता। अभी भी बहुत सारी चीज़ें बहुत छुपी हुई हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया dark web, shadow web, charter web, जो भी आप बोलना चाहो उसके बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें और मुझे मेरे सोशल मीडिया पर भी फॉलो करें। उन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। Thank you so much and goodbye.